नमस्कार मेरा नम नम्रतायर में तप्षा चौटी में पढ़ती हूँ आज मैं आपको एक निवन सुनाने जा रही हूँ भाशा एक ऐसा मात्यम है जिसके गारा हम अपने विचारों का आदान प्रतान कर सकते हैं हिंदी भाशा विश्व की प्राचीन और सरण भाशाओं में से एक हैं इस भाशा का जनम लखोप एकचार वर्ष पूर्व देपाज्व संस्क्रत से हुआ था हिंदी भाशा को सीखना बहुत आसान है भारत लेश में सबसे अधिक हिंदी भाशा ही बोली जाती है वर्षमान में भारत के सभी राज्यों जैसे बिहार, मद्यप्रदेश, राजस्तान, हर्याना, उत्रागन आदी में हिंदी भाशा बोली जाती है इसलिए 14 सितंबर 1947 को हिंदी राज्यों भाशा को दर्जा दिया गया है हिंदी अमारी मात्र भाशा है, इसलिए हम सब कर्तपय हम इसका सम्मान करें तका इसके विस्तार का प्यास करें धन्यवाद हम हम इसके अमान करें लोली ऑाती है